देखिए, इस तरीके के फंदे डालने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, धागा ले लेना है। इस तरीके से सिंगल स्टैंड में ही आप उसे इस तरीके से रखेंगे, सिलाई पे डाल के इस तरीके से देखिएगा, अपनी उंगली में इस तरीके से डाल के ऐसे डाल दिया, जैसे हम नॉर्मल फंदे डालते हैं इस तरीके से आपने जो है दूसरा धागा लिया, ऐसे किया और इस तरीके से निकाल दिया। दोबारा से इस तरीके से ऐसे लिया, इस तरीके से डाला और ऐसे निकाल दिया। सेम जैसे हम नॉर्मल फंदे डालते हैं उसी तरीके से हमने लेना है धागा और डाल देना है। फंदे किस तरीके से डालेंगे, इवन नंबर में, जैसे कि दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, इसके मल्टीपल में हमने फंदे डाल देने हैं, क्योंकि ये जो फंदे पड़ते हैं दो दो फंदों से ही पड़ते हैं। तो अब मैं इसमें इस तरीके से फंदे डाल देती हूँ पहले, फिर आगे आप क्या करेंगे वो आगे हम देखेंगे। देखिए, इस तरीके से मैंने चौदह फंदे डाल दिए हैं, क्योंकि मैं आपको सैंपल में बता रही हूँ। तो हमने यहाँ पे ग्रीन कलर का धागा लिया है। अब जो है इसका रोज़ का लुक लाने के लिए हम यहाँ पे पिंक कलर का रोज़ बनाएंगे। आप चाहें तो कोई से कलर का भी बना सकते हैं, या आप चाहें तो सिंगल कलर के धागे से फंदा डाल के आगे इसे इसी से कंटिन्यू करेंगे। बट यहाँ पे मैं आज आपको डबल कलर में बता रही हूँ। तो देखिएगा, पहला फंदा आप उल्टा बना लीजिए इस तरीके से। इसके बाद नेक्स्ट वाले में क्या करना है, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा खींच लीजिए ढीला करके, उल्टा ही रखिएगा एक पीछे से इसके यहाँ पे देखिएगा इस तरीके से इसी फंदे को पीछे से आपने बुनना है इस तरीके से दो, फिर दोबारा से आगे से तीन, फिर पीछे से बुनेंगे, ढीला ढीला बुनिएगा। यहाँ पे देखिएगा चार, धागा ढीला रहने दीजिएगा, फिर आगे से पाँच, इस तरीके से ढीला धागा छोड़ के और पीछे से छः। अब इस फंदे को गिरा दीजिए इस तरीके से, और इन छः फंदे जो आपने बनाए हुए हैं इन्हें सिलाई में डाल के इस तरीके से, ये देखिएगा यहाँ पे इस तरीके से इसमें भी डाल दीजिए और इन्हें उल्टा बुन लीजिए इस तरीके से छः के छः फंदों को। ये देखिएगा यहाँ पे देखिएगा, ये इस तरीके का आपका रोज़ बन के तैयार होगा। देखिएगा ये रोज़ का लुक क्रिएट होगा आपके फंदों का। नेक्स्ट फंदा दोबारा से रिपीट करेंगे, यही दो फंदों का उल्टा बना लीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना सुंदर जो है रोज़ हमारा बनके तैयार हुआ है। सेम यहाँ पे भी करेंगे, एक, फिर बैक से दो, फिर फ्रंट से थ्री, बैक से आपका दोबारा से जाएगा इस तरीके से फोर, फाइव और लास्ट बैक से आपने इस तरीके से ढीला कीजिए सिक्स। अब ये सारे फंदे आपके इस सिलाई में जाएंगे, छः के छः फंदे, और इन्हें अब आपने क्या करना है, यहाँ पे देखिएगा, इन छः के छः फंदों को आप इस तरीके से इस वाली सिलाई में डाल देंगे और इन्हें उल्टा बना देंगे। इस तरीके से धागा ढीला रखेंगे तो आपको आसानी होगी, अगर टाइट होगा तो थोड़ी मुश्किल आएगी। देखिएगा यहाँ पे थोड़ा टाइट है तो मुझे डिफ़िकल्टी आ रही है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिएगा आप, बस यही आपने रिपीट करते जाना है। अब मैं इसी तरीके से इसे बनाती हूँ, आप देखिएगा इस तरीके से हमारे रोज़ फ्लावर बन के तैयार होंगे। जैसे मैंने आपको बताया है ये रो मैं कंप्लीट कर दूँगी। इसी तरीके से आपके ये रोज़ वाले फ्लावर वाले यहाँ पे जो है फंदे डलेंगे, काफ़ी सुंदर दिखते हैं। देखिएगा पहले मैं कंप्लीट कर देती हूँ। देखिए यहाँ पे हमारे जो है रोज़ वाले फंदे डल चुके हैं, आप देख सकते हैं। इस तरीके से जो है हमारे कुछ रोज़ फ्लावर का लुक आएगा और हमारे फंदे डलेंगे। काफ़ी सुंदर है, आप किसी भी कलर में इसे बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने वाइट और ग्रीन कलर में भी इसे बनाया हुआ है। ये देखिए कितने सुंदर और कितने प्यारा जो है ये फंदे डल के तैयार होते हैं। आप किसी भी ladies cardigan, girls frock, top, kurti किसी में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी आसान है बनाने में। डबल कलर में इस तरीके से डालेंगे, ये देखिएगा इस तरीके से, ये देखिएगा यूनिक है, डिफरेंट है, तो इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.